अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। तो आज हम बनाएंगे Strawberry Ice Cream जो कि बहुत ही मज़े की बनती है और हम इसको सिर्फ दो चीज़ों के साथ बनाएंगे। ये बहुत ही मज़े की बनेगी और बनाना भी बहुत ही आसान है, बहुत ही क्रीमी टेक्सचर आएगा इसका। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते जाएँ और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी करें। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ली है एक पाव स्ट्रॉबेरीज़। यहाँ आप जो है फ्रेश स्ट्रॉबेरी ही यूज़ करें क्योंकि जो कच्ची कच्ची होती हैं वो थोड़ी सी खट्टी होती हैं तो Ice cream का टेस्ट जो होता है वो उतना मज़े का नहीं बनता, तो फ्रेश ही यूज़ करें आप। तो सबसे पहले मैं इसके सेपल्स जो है वो सेपरेट कर दूँगी, यानी कि जो ग्रीन पार्ट होता है इसका। उसके बाद हम इसको छोटे छोटे स्लाइसेस में जो है कट कर लेंगे क्योंकि हमने इसको ग्राइंड करना है और ग्राइंड करते वक्त जो है हमने पानी बिल्कुल ऐड नहीं करना, तो इस वजह से जो है मैं इसको छोटे छोटे स्लाइसेस में इस तरह से कट कर लूँगी। अगर आपके बच्चे जो हैं वो स्ट्रॉबेरी शौक से नहीं खाते तो आप घर पर Ice cream बनाएं, क्योंकि एक तो आप अपने हाथों से बनाएंगे, आपको ये सेटिस्फेक्शन होगी कि इसमें कोई केमिकल नहीं है। दूसरा ये बहुत ही मज़े की बनती है और बच्चे भी बहुत शौक से खाएंगे, तो इसको ज़रूर ट्राई करें। तो इस तरह से मैं सारे स्ट्रॉबेरीज़ के पीसेस को कट कर लूँगी। ये तकरीबन एक कप स्ट्रॉबेरीज़ हैं और अब मैं इसके अंदर डालूँगी half cup condense milk. Condense milk जो है वो घर पे बनाना बहुत ही आसान होता है और सिर्फ दो चीज़ों के साथ जो है वो घर पे कंडेंस मिल्क रेडी हो जाता है। अगर आपको वीडियो चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से बनता है और विदाउट मिल्क पाउडर जो है हम कंडेंस मिल्क बनाएंगे, आप वहाँ से चेक कर लें, बहुत ही आसानी से बनता है। तो एक कप मैंने स्ट्रॉबेरी ली है और हाफ़ कप मैंने यहाँ पे जो है कंडेंस मिल्क यूज़ किया है। और अब हम इन दोनों चीज़ों को जो है वो वन बाय वन जो है ग्राइंड कर लेंगे इस तरह से। तो एक ग्राइंडर आपने लेनी है, उसमें सबसे पहले आप डालें स्ट्रॉबेरीज़। यहाँ एक कप स्ट्रॉबेरीज़ मैंने ली हैं और साथ ही इसके अंदर मैंने डाला है हाफ़ कप जो है कंडेंस मिल्क। कोई पानी ऐड नहीं किया, ना ही कोई चीनी ऐड किया इसके अंदर, सिर्फ यही दो चीज़ें ऐड की हैं, उनको हम ग्राइंड करेंगे। तो ये देखें हमारी स्ट्रॉबेरीज़ जो हैं वो अच्छे तरीके से ग्राइंड हो चुकी हैं, लेकिन स्ट्रॉबेरीज़ जो है क्योंकि उनके बीज होते हैं इसके अंदर, तो इस वजह से हम इस मिक्सचर को जो है अच्छे तरीके से छान लेंगे। तो एक बाउल में इस तरह छन्नी की मदद से इस जो मिक्सचर है इसको अच्छी तरह से कि हम छान लेंगे ताकि जो बीज हैं वो सेपरेट हो जाएं और आपको बिल्कुल रिफाइंड जो है इसका जूस मिल जाए और आप इसकी जो है Ice cream बना सकें। तो इस तरह से आपने इसका जो जूस है वो सेपरेट करना है और जो बीज है उसको सेपरेट करना है ताकि खाते हुए बीज जो है वो मुंह में ना आए। तो ये देखें बीज सारे सेपरेट हो चुके हैं और जूस जो है हमें बिल्कुल रिफाइंड सा मिल चुका है। जूस तो हमारा रेडी हो चुका है। अब हम इसको जो है वो मोल्ड्स में जो है वो ट्रांसफ़र कर देंगे। आप कोई भी मोल्ड यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ कुल्फ़ी स्टैंड, आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी के मुताबिक। तो इस तरह से जूस जो है इसके अंदर ट्रांसफ़र करते जाएंगे।
और ट्रांसफ़र करने के बाद जो है इसको हम फ़ाइल पेपर से कवर करेंगे और आपने इसको तकरीबन पाँच से छः घंटे के लिए जो है वो सेट होने के लिए छोड़ देना है। इस तरह से मिड में इसके छोटे छोटे सुराख करेंगे ताकि जब मैं इसके अंदर Ice cream स्टिक्स लगाऊं तो वो इजीली स्टैंड कर सके। अगर आपके पास Ice cream स्टिक्स नहीं है तो जो इन सांचों के ऊपर इसके कवर होते हैं आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब हम इसको छोड़ देंगे ओवरनाइट के लिए। तो देखिए Ice cream तो हमारी अच्छे तरीके से रेडी हो चुकी है। आप चाहें तो इसको पाँच से छः घंटे के लिए भी छोड़ सकते हैं जब तक ये सेट नहीं हो जाती। तो क्योंकि इसको निकालना थोड़ा सा मुश्किल होता है इसलिए हम इसको पंद्रह सेकंड के लिए पानी में डिप करेंगे और उसके बाद जब हम इसको मोल्ड में से निकालेंगे तो ये बहुत ही आसानी से निकल आएगी। तो ये देखिए अब मैं इसके अंदर से निकालूंगी तो ये बहुत ही आसानी से निकल आई है मेरी Ice cream. तो लीजिए Ice cream जो है हमारी मज़ेदार सी रेडी हो चुकी है कुल्फ़ी फॉर्म में। आप इसको ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत ही मज़े की बनती है। और जब आप इसको ट्राई करेंगे तो मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये recipe कैसी लगी है। इसका बहुत ही क्रीमी टेक्सचर आता है, लेकिन हमने इसमें क्रीम जो है वो बिल्कुल भी यूज़ नहीं की। ये देखें बिल्कुल मज़े की बनी है और बहुत ही अच्छा इसका लुक आ रहा है। तो आप अगर recipe को ट्राई करें तो मुझे ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं। मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह ताला आप सबका हामी नासिर हो। नई वीडियो के साथ मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।